Good morning students. Yesterday I had explained fire and ice in detail and today we are going to discuss the question answers of fire and ice. मैंने कल आपका fire and fire and ice detail में एक्सप्लेन किया था। इस पोएम को मैंने हर एक वर्ड, हर एक लाइन और स्टेंजा प्लस राइमिंग स्कीम और जो भी आपके फिगर्स ऑफ स्पीच होते हैं वो मैंने एक्सप्लेन कर दिया था। और अब इस क्वेश्चन आंसर को, इस चैप्टर के जो भी Question Answer है उसको मैं डिटेल में आपको समझाऊंगा, ठीक है। चलिए स्टार्ट करते हैं। पहला है थिंकिंग अबाउट द पोएम, ठीक है। इसमें आपका क्वेश्चन नंबर वन हम देखते हैं। There there are many ideas about how the world will end, यानी बहुत सारे ऐसे विचार हैं दुनिया के खत्म होने के बारे में, ठीक है। ऐसे आइडियाज मतलब विचार, तो बहुत सारे विचार हैं दुनिया के ख़त्म होने के बारे में। अलग-अलग लोगों की अलग-अलग मानसिकता है। कोई कहता है कि दुनिया ऐसे ख़त्म हो जाएगी, कोई कहता है दुनिया वैसे ख़त्म हो जाएगी। Do you think that the world will end someday? क्या आपको लगता है, क्या आप सोचते हैं कि किसी दिन दुनिया ख़त्म हो जाएगी? ठीक है। हैव यू एवर, एवर मतलब कभी भी, थॉट मतलब सोचा है। क्या आपने कभी सोचा है what would happen, क्या होगा if the sun sets so hot, अगर सूर्य बहुत ज़्यादा गर्म हो गया, that it burst, कि वो ब्लास्ट हो गया, और ग्रो कोल्डर एंड कोल्डर, यानी ग्रोस मतलब होना, ठंडा, बहुत ठंडा होना। मतलब कभी आपने सोचा है क्या होगा अगर सूर्य गर्म होके ब्लास्ट हो गया या फिर इत-, बहुत ज़्यादा ठंडा हो गया। चलिए देखते हैं, अब इसके आंसर्स को हम देखेंगे, ठीक है। Yes, I do believe that the world will end someday as anything that has a beginning will have an end. हाँ, बिलीव मतलब विश्वास करना। हाँ, मैं विश्वास करता हूँ कि दुनिया किसी दिन खत्म हो जाएगी, क्योंकि, एज मतलब क्योंकि, एनीथिंग कोई भी चीज जिसकी एक बिगिनिंग है, शुरुआत है, उसका अंत भी है। यानी हाँ, मैं विश्वास करता हूँ कि दुनिया खत्म हो जाएगी क्योंकि ऐसी कोई भी चीज जिसकी शुरुआत है उसका अंत भी है। If the sun got so hot that it burst, the whole of the world, earth would perish immediately as no part of the earth can bear the heat of the sun. यानी अगर सूर्य बहुत गर्म हो गया और फट गया, यानी ब्लास्ट कर गया, होल मतलब पूरा, तो पूरी दुनिया पेरिश मतलब खत्म हो जाएगी तुरंत, तुरंत, ठीक है। यानी अगर सूर्य गर्म होकर फट गया तो पूरी दुनिया पेरिश यानी खत्म हो जाएगी तुरंत, एज नो पार्ट, क्योंकि दुनिया का कोई भी हिस्सा कैन बियर, बर्दाश्त कर सकता है सूर्य की गर्मी, क्योंकि दुनिया का कोई भी हिस्सा सूर्य के गर्मी को बियर यानी बर्दाश्त नहीं कर सकता। But if the sun grew colder and colder, अगर सूर्य बहुत ठंडा हो गया, everything will come to an end, तो भी दुनिया खत्म हो जाएगी, क्योंकि without sun life life will end, क्योंकि सूर्य की रोशनी के बिना दुनिया खत्म हो जाएगी। ठीक है, तो इसमें आंसर पूरा क्या होगा? हाँ, मैं विश्वास करता हूँ कि दुनिया किसी दिन खत्म हो जाएगी, क्योंकि हर एक चीज़ जिसकी शुरुआत है, शुरुआत है उसका अंत भी है। अगर सूर्य बहुत ज़्यादा गर्म होकर ब्लास्ट हो गया, फट गया, तो पूरी दुनिया खत्म हो जाएगी तुरंत, क्योंकि पृथ्वी का कोई भी हिस्सा सूर्य की गर्मी को बर्दाश्त नहीं कर पाएगा। अगर सूर्य बहुत ज़्यादा ठंडा हो गया तो भी सब कुछ खत्म हो जाएगा, क्योंकि बिना सूर्य के रोशनी के दुनिया खत्म हो जाएगी। ठीक है, चलिए अब हम इसके आगे देखते हैं। चलो बच्चों, अब हम क्वेश्चन नंबर टू को देखेंगे और इसको बहुत ही डिटेल में समझेंगे। ठीक है, for Frost what do fire and ice stand for. ठीक है, यानी फ्रॉस्ट, जाहिर सी बात है जब यह फ्रॉस्ट वर्ड यूज किया गया इसका मतलब होता है रॉबर्ट फ्रॉस्ट, जो कि इस कविता के लेखक हैं। ठीक है, पोएट है, कवि हैं। देखो, for Frost what do fire and ice stand for, यानी फ्रॉस्ट के लिए फायर और आइस का मतलब क्या है, यानी कवि के लिए फायर और आइस का मतलब क्या है। ठीक है, हियर आर सम आइडिया. चलो बच्चों, यहाँ मैं एक एक वर्ड को डिटेल में एक्सप्लेन करता हूँ ताकि आपके माइंड में जीरो परसेंट कोई कंफ्यूजन ना रहे। ठीक है, फायर स्टैंड्स, यानी फायर का मतलब है ग्रीड, ग्रीड मतलब होता है लालच। एवराइस, एवराइस का मतलब होता है लोभ। ठीक है, इसका मतलब क्या होता है? लोभ। लस्ट, लस्ट मतलब क्या होता है? लस्ट मतलब होता है हवस। कॉन्फ्लिक्ट मतलब झगड़ा। फ्यूरी मतलब क्या होता है? गुस्सा होना। तो फायर का मतलब होता है लालच, लोभ, हवस, झगड़ा या फिर गुस्सा होना। आइस स्टैंड्स फॉर, आइस का मतलब क्या होता है? क्रुएल्टी। क्रुएल्टी मतलब क्या होता है? जो कि एकदम क्रूएल होता है, यानी उसका वो बिल्कुल किसी पे कोई दया नहीं करता है, निर्दयी मतलब किसी पे दया नहीं करता है वो। इनटॉलरेंस, इनटॉलरेंस मतलब जो किसी के बात को बर्दाश्त नहीं करता हो, किसी चीज को बर्दाश्त नहीं करता हो। रिजिड मतलब कठोर होना। इनसेंसिटिविटी, इसका मतलब क्या होता है, जो फील ही नहीं करता है, किसी मतलब किसी की फीलिंग्स को परवाह नहीं है, ठीक है। कोल्डनेस, अब देखो कोल्डनेस मतलब समझो, कोल्डनेस मतलब यहाँ ठंडा, लेकिन ठंडा नहीं होता इसका मतलब। यहाँ इसका मतलब क्या है, पत्थर दिल। यहाँ बर्फ की तुलना पत्थर से की गई है। इसका मतलब क्या होता है, लोग कहते हैं ना कि इसका पत्थर का दिल है, तो यहाँ पत्थर का दिल का मतलब क्या होता है, यहाँ पत्थर का दिल का मतलब ये होता है कि इस इंसान के अंदर कोई फीलिंग नहीं है, इसको किसी की परवाह नहीं है, इसी को किसी के दुख या सुख से कोई लेन देन नहीं है। तो कोल्डनेस मतलब क्या होता है, एक इंसान जिसका पत्थर का दिल होता है, इसका पास कोई फीलिंग नहीं होता है। इनडिफरेंस मतलब क्या होता है, लापरवाह, मतलब वो किसी की परवाह नहीं करता है। हेटेड मतलब होता है नफरत, जलन। तो आइस का मतलब क्या होता है, एक क्रुएल्टी। क्रुएल्टी मतलब वो जो किसी पे कोई दया नहीं करता है, निर्दयी होना। इंटॉलरेंस यानी जो किसी को बर्दाश्त नहीं करता है। रिजिडिटी इसका मतलब कठोर। इनसेंसिटिविटी यानी उसको इनसेंसिटिव है, उसको किसी की फीलिंग्स उसको महसूस नहीं होती है। कोल्डनेस यानी पत्थर दिल, संग दिल। इंडिफरेंस यानी बेपरवाह, एकदम वो किसी की परवाह नहीं करता है। हेटेड मतलब जलन, नफरत। चलो इसके बाद हम देखते हैं इसके जो बात का क्वेश्चन है, what is the rhyming scheme of the poem. देखो बच्चों, इससे पहले जब मैंने पोएम को फायर एंड आइस को एक्सप्लेन किया है तो मैंने आपको बहुत अच्छी तरीके से राइमिंग के बारे में बता दिया है। आमतौर पर ये जो स्टेंजा होते हैं पोएम में, इसका जो आखिरी वर्ड होता है ना, उसको देखा जाता है कि वो बाकी, अ, लाइन से, बाकी लाइंस के आखिरी वर्ड से मैच करता है कि नहीं मैच करता है, राइम करता है कि नहीं राइम करता है, ठीक है। चलो आगे देखते हैं। तो राइमिंग स्कीम इस कविता का क्या है, साथ में how does it help in bringing out contrasting ideas in the poem. Help मतलब मदद करना, ये कैसे मदद करता है ब्रिंग आउट में मतलब दिखाने में, क्या दिखाने में, कॉन्ट्रास्टिंग आइडियाज, आइडिया मतलब विचार, कॉन्ट्रास्टिंग मतलब होता है तुलना करना, कंपेयर करना, ठीक है, तुलनात्मक। कॉन्ट्रास्ट मतलब ही होता है दो चीज में तुलना करना, दो चीज में कंपेयर करना। तो ये जो राइमिंग स्कीम है ना, ये कैसे, अ, कविता में डिफरेंट विचारों में तुलना कर रहा है, डिफरेंट विचारों में कंपेयर कर रहा है, ठीक है। चलो हम देखते हैं। The rhyming scheme of the poem is A B A A B C B C B, यानी जो राइमिंग स्कीम आपका है पोएम का वो है A B A A B C B C B, ठीक है। अब ध्यान से देखते हैं कि ये राइमिंग स्कीम का कैसे इस्तेमाल किया गया है यह इस पोएम में अलग-अलग विचारों के कंट्रास्ट करने के लिए, तुलना करने के लिए, ठीक है। This rhyming scheme helps in bringing out, यानी ये राइमिंग स्कीम मदद कर रहा है दिखाने में, ब्रिंगिंग आउट मतलब दिखाना, क्या दिखाने में, contrasting ideas of fire and ice, तुलनात्मक विचार, यानी फायर एंड आइस ये दो अलग-अलग आइडियाज है, तो ये राइमिंग स्कीम क्या कर रहा है, इन दो आइडियाज की तुलना कर रहा है, इसका क्या कर रहा है, कंट्रास्ट कर रहा है, यानी क्या कर रहा है, इसका कंपेयर कर रहा है, ठीक है। समझो राइमिंग स्कीम जो यूज किया गया पोएम में वो क्या कह रहा कर रहा है कि ये जो दो आइडियाज है, कौन से आइडिया, कौन से विचार, फायर और आइस, इन दो आइडिया का कंट्रास्ट यानी तुलना कर रहा है। कैसे तुलना कर रहा है हम देखते हैं। द पोएट मेंशंस, यानी पोएट कहता है both fire and ice are possible ends of this world, यानी कवि ये कहता है कि दोनों आग और बर्फ संभव अंत है इस दुनिया के, यानी पोएट कवि ये कहता है कि दुनिया या तो आग से खत्म हो जाएगी या फिर बर्फ यानी ठंडी से खत्म हो जाएगा, यानी फायर दुनिया इच्छा से खत्म हो जाएगी या आइस यानी नफरत से खत्म हो जाएगी, ठीक है। He talks about how fire represents desire, ये कहता है क्या कि जो आग है वो क्या चीज रिप्रेजेंट मतलब क्या संकेत करता है, डिजायर, इच्छा। मैंने इससे पहले जब एक्सप्लेन किया है आपको पोएम तो मैंने बताया है कि लगभग जितनी भी पीछे इतिहास में आप जंग देखेंगे या जितनी भी तबाही हुई है, including first world war, second world war, ये जो भी देखते हैं आप रामायण, महाभारत या जो भी हुआ है, ये इच्छा के लिए हुआ है और इसी इच्छा के वजह से लोगों का सर्वनाश हुआ है, ठीक है। तो आग क्या दर्शाता है? आग दर्शाता है डिजायर यानी इच्छा, एंड can देयरफॉर, और इसलिए be a cause of end of the world. Cause मतलब कारण, यानी जो आग है वो किसको संकेत कर रहा है? इच्छा का, और इच्छा वजह, कॉज यानी वजह बन सकता है दुनिया के अंत का। आगे देखते हैं, Frost also mentions ice. Frost ice के बारे में भी, भी कहता है टू सिंबलाइज, सिंबलाइज मतलब संकेत करने के लिए। क्या संकेत करने के लिए? That coldness and indifference towards one another will be enough to end the world. यहाँ ध्यान से आप समझो, आगे फ्रॉस्ट आइस के बारे में संकेत करता है, सिंबलाइज यानी संकेत करता है, और क्या कहता है कि कोल्डनेस, कोल्डनेस के बारे में मैंने क्या कहा था आपको? कोल्डनेस मतलब कि किसी इंसान को दूसरे पे कोई दया मया नहीं आ रहा है, दूसरे के लिए कोई फीलिंग नहीं है, जब किसी इंसान का दिल पत्थर का हो जाता है तो वो किसी को जान से मार भी देगा तो उसको दुख नहीं होगा, उसको कोई फीलिंग नहीं होगा, उसे कोई असर नहीं पड़ेगा, क्योंकि उसका दिल पत्थर का हो चुका है। उसको दूसरे के दुख या सुख या तकलीफ महसूस करने की ताकत खत्म हो चुकी है। तो कोल्डनेस मतलब एक ऐसा स्टेज जहाँ इंसान इतना कठोर हो जाता है वो दुनिया के प्रति उसका दया खत्म हो जाता है। इंडिफरेंस मतलब होता है लापरवाह, बेपरवाह। बेपरवाह मतलब वो किसी चीज़ की परवाह नहीं करते, उसको किसी से परवाह नहीं है। तो उसने क्या करता है कि आग, सॉरी, इसमें क्या कहता है फ्रॉस्ट, क्या कहता है कि बर्फ, आइस क्या संकेत करता है? कोल्डनेस, यानी एक ऐसा स्टेज, एक ऐसी परिस्थिति जिसमें इंसान पत्थर दिल हो जाता है। एंड इंडिफरेंस यानी एक इंसान जो बेपरवाह है, किसी की परवाह नहीं करता है। और ये जो पत्थर दिल होना या बेपरवाह होना एक दूसरे के प्रति काफ़ी है दुनिया को ख़त्म करने के लिए। इन द सेकेंड स्टेंजा, और दूसरे स्टेंजा में ये कहता है, he says that he knows of enough hate in the world to be sure that even destruction through ice would be sufficient. He says यानी वो कहता है, नोस मतलब जानता है, यानी फ्रॉस्ट ये कह रहा है कि मैं जानता हूँ, एनफ हेट यानी काफ़ी नफरत है इस दुनिया को डिस्ट्रक्शन मतलब ख़त्म करने के लिए आइस के द्वारा। यानी he says that he knows of enough hate in the world, वो कहता है कि मैं जानता हूँ काफ़ी नफरत है इस दुनिया में, टू बी श्योर, और वो कंफर्म है कि आइस यानी बर्फ भी डिस्ट्रक्शन दुनिया को ख़त्म कर सकती है। और इतना ice would be sufficient, ice मतलब ये जो नफरत है ना वो काफ़ी है, या आइस मतलब क्या हो रहा है, पत्थर दिल, या फिर बेपरवाह होना, या फिर आइस मतलब ये होता है नफरत, और नफरत इतनी सफिशिएंट है कि दुनिया को ख़त्म कर देगी। यानी सिंपल में ये क्या कह रहा है कि ये जानता है कि इतनी जलन है, नफरत है इस दुनिया में, और कंफर्म है, श्योर है कि तबाही कैसे होगी, आइस से। तबाही कैसे होगी, नफरत से। और ये आगे कहता है कि इतना नफरत है, सफिशिएंट मतलब इतना नफरत है कि दुनिया ख़त्म हो जाएगी। ठीक है, तो बच्चों मैंने जो फायर एंड आइस के क्वेश्चन आंसर उसको डिटेल में समझा दिए हैं, साथ में राइमिंग स्कीम भी समझा दिया गया है, और word to word, line to line सारी चीज़ एक्सप्लेन्ड है। अब इस वीडियो को जितनी बार देखिएगा उतनी अच्छी तरीके से आप इसे समझिएगा। Okay, bye.